Hello friends, welcome back to my YouTube channel legal and social awareness. मैं KarimAhmad Siddiqui Advocate. दोस्तों, आपको पता है कि जब कहीं पर किसी भी तरीके की शांति भंग होने की आशंका होती है या किसी तरीके का दंगा फसादात होने की आशंका होती है तो पुलिस ऐसी स्थितियों को लेकर के ऐसे लोगों के विरुद्ध जो कि शांति भंग में शामिल हो सकते हैं एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को रिपोर्ट प्रेषित करती है। फिर पुलिस की रिपोर्ट पर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट ऐसे लोगों को नोटिस जारी करता है और फिर मजिस्ट्रेट के न्यायालय में ऐसे लोग अपना मुचलका जा करके भरते हैं, यानी पर्सनल बॉन्ड भरते हैं। और पर्सनल बॉन्ड भरने का मतलब ये होता है कि हम छः महीना तक या एक साल तक कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे किसी भी तरीके की शांति भंग हो। अगर ऐसा काम करते हैं तो ये धनराशि जो हमने मुचलके में भरी है हम इसको जमा करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। साथियों, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का जो चैप्टर एट है, यानी आठ जो अध्याय है, उसमें धारा 106 से लेकर एक सौ चौबीस, चौबीस तक इस संबंध में दी हुई हैं। धारा 106 से 110 तक अलग-अलग परिस्थितियों में बताया गया है कि किन लोगों से शांति भंग को लेकर के खतरा हो सकता है और किन लोगों से किस धारा के तहत मुचलका लिया जाएगा। मैंने इन सभी धाराओं पे बहुत पहले वीडियो बनाया था, उन वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और आई बटन में भी दे दूंगा, आप डिटेल में वहां पर जाकर के देख सकते हैं। लेकिन साथियों, आज मैं बात करने जा रहा हूं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के एक बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट के बारे में। बहुत ही अभी लेटेस्ट जजमेंट है, अभी पिछले ही हफ्ते आया है। और इस जजमेंट में इसी 107 की नोटिस पे जो बॉन्ड भराया जाता है मजिस्ट्रेट की न्यायालय में, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की, उस बॉन्ड की धनराशि के बारे में चर्चा की गई है। क्या आप कभी सोच सकते हैं कि 107 की नोटिस पे किसी व्यक्ति से और किसी ऐसे व्यक्ति से जो दिहाड़ी मजदूर हो 5 लाख रुपए का पर्सनल बॉन्ड भराया जा सकता है? दोस्तों, ये जजमेंट कुछ इसी तरीके के फैक्ट्स पर बेस्ड है, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, तो जुड़े रहे आखिरी तक, देखते हैं कि पूरा मामला क्या था और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में किस तरीके का जजमेंट पारित किया। साथियों, उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले का मामला था। मकान के निर्माण को लेकर के एक डिस्प्यूट होता है और उस डिस्प्यूट के चलते शांति भंग होने की आशंका होती है। पुलिस रिपोर्ट प्रेषित करती है एसडीएम की अदालत में और फिर एसडीएम के द्वारा नोटिस जारी किया जाता है और 5 लाख रुपए का पर्सनल बॉन्ड उस व्यक्ति से भरा लिया जाता है।
इस्तिकार नाम का व्यक्ति था, 5 लाख रुपए का पर्सनल बॉन्ड भरने का आदेश पारित किया जाता है। 5 लाख रुपए का पर्सनल बॉन्ड भर भी दिया जाता है इस्तिकार के द्वारा। इसके बाद इस्तिकार उस 5 लाख रुपए के पर्सनल बॉन्ड के तहत जो शर्तें थीं उन शर्तों को फॉलो नहीं कर पाता, उन शर्तों का उल्लंघन कर देता है। उन शर्तों का उल्लंघन करने पर 5 लाख रुपए का जो बॉन्ड भरा गया था निजी मुचलका, उस धनराशि की वसूली की कार्रवाई कर दी जाती है उस एसडीएम मजिस्ट्रेट के द्वारा। इस कार्रवाई के खिलाफ इस्तिकार के द्वारा सेशन कोर्ट में रिवीजन, क्रिमिनल रिवीजन दाखिल किया जाता है। सेशन कोर्ट उस क्रिमिनल रिवीजन को खारिज कर देता है और इस्तिकार के विरुद्ध 186 आईपीसी के तहत कार्रवाई के भी कुछ संकेत देता है। 186 आईपीसी की जो कार्रवाई होती है वो लोक सेवकों को उनके कार्य में बाधा अगर कोई व्यक्ति डालता है किसी पब्लिक सर्वेंट को, तो इस संबंध में 186 की कार्रवाई की जा सकती है। सेशन कोर्ट के इस आदेश के खिलाफ इलाहाबाद हाई कोर्ट में मामला दाखिल किया जाता है। इलाहाबाद हाई कोर्ट भी पूरे मामले को खारिज कर देता है और 5 लाख के पर्सनल बॉन्ड की वसूली के लिए जो नोटिस जो जारी किया गया था, जो कार्रवाई शुरू की गई थी, उस आदेश को, एसडीएम के आदेश को बरकरार रखा जाता है इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा। अब साथियों, इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा जो मामला खारिज किया गया था उसके विरुद्ध ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के समक्ष मामला दाखिल किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के समक्ष जो मामला पहुंचता है सीआरई नंबर 2034/2022 इस्तिकार बनाम उत्तर प्रदेश राज्य। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट पूरे मामले को देखता है और सारे प्रोविजंस को डिस्कस करता है। सेक्शन 106 से लेकर सेक्शन 110 CrPC तक डिटेल में डिस्कस किया जाता है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और 111 से लेकर के 124 यानी जो पूरा चैप्टर है, चैप्टर 8, जिसमें शांति भंग से संबंधित अलग-अलग परिस्थितियों में बॉन्ड लेने की शक्ति दी गई है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को, इन सारी स्थितियों पर चर्चा की जाती है। और साथ ही साथ CrPC के सेक्शन 446 के बारे में भी चर्चा की जाती है, जिस सेक्शन में दिया गया है कि अगर कोई व्यक्ति जमानत देता है, मुचलका देता है और अगर उसकी शर्तों का पालन नहीं करता तो वसूली की क्या प्रक्रिया होगी, उसके बारे में भी चर्चा की जाती है। और इन सारी बातों पे चर्चा करने के बाद बहुत ही महत्वपूर्ण टिप्पणी की जाती है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा जाता है कि अत्यधिक सिक्योरिटी बॉन्ड और मनमानी राशि की मांग करना, यह चैप्टर 8 में जो प्रोविजन दिए गए हैं उनकी भावना के विपरीत है और यह अनएक्सेप्टेबल है, अस्वीकार है। मजिस्ट्रेट को अपना माइंड अप्लाई करना चाहिए और हालात और धारा और अपराध के अनुसार जो मुचलके की और जो जमानत की जो धनराशि होती है उसको तय करना चाहिए।
और ढेर सारे प्रिंसिपल लेट डाउन कर दिए जाते हैं। 107 और 116 और 106, 108, 109, 110, जो जितनी भी धाराएं हैं शान्तिभंग से संबंधित, इन सारी धाराओं के बारे में बहुत महत्वपूर्ण प्रिंसिपल लेट डाउन कर दिए जाते हैं। उन प्रिंसिपल के संबंध में किसी और वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। आज हम सिर्फ इस वीडियो में कन्फाइंड रखेंगे उस धनराशि से संबंधित। तो जो, जो धनराशि 5 लाख रुपए की गई थी मजिस्ट्रेट की न्यायालय के द्वारा, उस धनराशि को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 5000 रुपया कर दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा जाता है कि ऐसी स्थिति में जबकि आरोपी दिहाड़ी मजदूर है, 5 लाख रुपए की वसूली की कार्रवाई करना ये बिल्कुल मनमाना है, इसको स्वीकार नहीं किया जा सकता है। और 446 CrPC के तहत भी न्यायालय बाध्य नहीं है कि जमानत और पर्सनल बॉन्ड की धनराशि को की वसूली ही करे। लिहाजा 5 लाख के जो बॉन्ड की वसूली की धनराशि की जो कार्रवाई थी उसको खत्म करके 5000 कर दिया जाता है। तो साथियों, इस आदेश से वो तमाम लोग जिन जिनसे 107 पे अनाप शनाप पर्सनल मुचलका अनाप शनाप धनराशि का ले लिया जाता है मनमाने तरीके से, इस रूलिंग से जरूर उन लोगों को फायदा मिलेगा। साथियों, मैं समझता हूं कि जानकारी आपके ज़रूर काम आएगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में कानून की कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक कानून की विभिन्न तरीके की जानकारी के लिए देखते रहें legal and social awareness.